असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा सर्मा लगातार राहूल गांधी की पीछे पड़े हुए हैं और एक बार फिर से कॉंग्रिस के पूर्वध्यक्ष राहूल गांधी पर तीखामला बूल दिया कॉंगर्स के भारा जोडो निया यात्रा की अगवाई कर रहे राहूल गांधी का एक वीडियो वारल हुआ है जिसमें कार की चत पर वो एक डॉगी को बिस्किट देते दिख रहे हैं लेकिन डॉगी इसे खाता नहीं है इसके बाद वो इस बिस्किट को पास में खड़े एक व्यक्ति को दे देते हैं इस पर असम के मुखे मंत्री ने कहा कि मुझे भी राहूल गांधी ही नहीं बलकि उनके पूरे परिवार ने बिस्किट खिलाने की कोशिश की लेकिन खिला नहीं सके इस वारल वीडियो को परलवी नाम की एक महिला ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर डाला है इसमें हिमद विस्वा सर्मा को टेक करते वे लिखा कि उनके बाद अब राहूल गांधी ने कॉंग्रिस के एक और सपूर्टर को डौगे के प्लेट से बिसकर दी इसे ट्वेट पर जबाब देते वे असम के मुखे मंतरे ने लिखा है कि पल्लवी जी राहूल गांधी ही नहीं बलकि पूरा परिवार मुझे विसकिट नहीं किला सका मुझे असमिया और भारती होने पर गर्ब है मैंने बिसकिट खाने से इंकार कर दिया और कॉंग्रिस से स्तीफा दे दिया अब वारल वीडियो में क्या है ये जानना जरूरी है दरसल बीजोपी के आईटी सेल के प्रमो कमित मालवे ने भी एक्स पर राहूल गांधी के इस वारल वीडियो को शेर किया है उन्होंने लिखा कि अभी कुछ तिन पहले कॉंग्रिस सध्याश खड़गी जिने पार्टी के बूट एजन्टों के तुलना कुट्टों से की और यहां राहूल गांधी अपनी यात्रा में कुट्टों को बिसकिट को दे दिया उन्होंने आगे लिखा जिस पार्टी का अध्यक्ष और युवराज अपने पार्टी कारकर्टाओं के साथ कुट्टे की तरह बरताब करे तो ऐसी पार्टी का लुख्थ हो जाना सौभाविक है अब इस पर किरन रिजजु ने भी निशाना साथ दिया है वीडियो तेजी के साथ वारल हो रहा है किरन रिजजु ने भी प्रतिक्रिया दियो उन्होंने अमित मालवे के ओर से शेर किये गए वीडियो को शेर करते वे लिखा किसे दोश्तू सुविधा संपन परिवार के मान सिक्ता की या उन लोगों को जो सुए अपमान सहते हुए अपनी युवराज के सामने नत्मस तक होते रहे हैं हिमंद बिस्वा सर्मानी भी राहूल गांदी पर आरूप लगाये थे बता दे कि असम के वर्थमान मुक्य मंत्री हिमंद बिस्वा सर्मानी जुलाई 2014 में कॉंगर्स से स्तीफा दे दिया था और वीजेपी में शामिल हो गए थे उन्होंने आरूप लगाये था कि कॉंगर्स में रहते वे असम के मामलूप पर बात करने के लिए जब वो दिली में राहूल गांदी के आवास पर उनसे मिले तो राहूल अपने डॉगी को बसकिट खिला रहे थे और वही बसकिट उन्हें भी खाने के लिए था इसी वज़े से उन्होंने पार्टी छोड़ दी थी अब सचाई क्या है वीडियो देखें और अस पूरे प्रोग्राम को देखें और खुदी डिसाइड कर ले कि इसमें क्या वाकी राहूल गांधी ऐसा कर रहे है या फिर महज यह मान सिक्ता है और राहूल गांधी को टार्गेट करने की कोशिश हो रही है